Good morning to all of you बेटा। आज की क्लास में आपका स्वागत है। हम आज हमारे इस अध्याय को वन और वन्य जीव संसाधन को आगे बढ़ा रहे हैं और आज की हम शुरुआत कर रहे हैं कि किस प्रकार जो है वन संसाधनों की जो है बर्बादी में किसका महत्वपूर्ण हाथ है, पशुचारण का और ईंधन की लकड़ी की कटाई का। कि जो पशु हम चराते हैं, पशुओं को चराने के लिए चारागाहों का निर्माण जो हम करते हैं तो उससे मृदा क्या होती है, ख़त्म हो जाती है और छोटे जो पेड़ पौधे होते हैं वो पशुओं के खुरों के नीचे आकर क्या हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं। इसके अलावा जो है ईंधन से भी जो है हम पेड़ पौधों को क्या करेंगे, काटते हैं। लेकिन ईंधन की लकड़ी जो हम प्राप्त करते हैं उससे बहुत ज़्यादा पेड़ों का जो है नुकसान नहीं होता, क्योंकि इससे हम खाली क्या करते हैं, उसकी पेड़ों की टहनियाँ ही काटते हैं, न कि पूरा जो है पेड़ काटते हैं। वन पारिस्थितिकी तंत्र के अंदर देश के मूल्यवान जो वन पदार्थों और खनिज और अन्य संसाधनों के संचय का क्या है, कोष है, जो तेजी से हमारी विकसित होती औद्योगिक जो शहरी अर्थव्यवस्था की मांग को की जो है क्या करते हैं, पूर्ति करते हैं। ये जो आरक्षित क्षेत्र है अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग मायने रखते हैं और विभिन्न लोगों के वर्गों के बीच संघर्ष के लिए अनुकूल परिस्थितियां भी क्या करते हैं, पैदा करते हैं। अब मैं आपको बताऊंगा, यहाँ पर ये देखिए हिमालयन यव संकट में है। ये यव का एक पौधा है जो हिमालयी क्षेत्र के अंदर जो है पाया जाता है और इसकी जो पत्तियां होती है, इसकी छाल जो इसकी टहनियाँ होती है, इससे टक्सोल नाम का एक रसायन निकाला जाता है। एक प्रश्न आता है बहुत बार कि हिमालय का यव जो है संकट में क्यों है, तो इसकी जड़ों से जो टक्सोल निकलता है उसके जो रसायन है उस रसायन से किसका उपचार किया जाता है, कैंसर के रोग का। ये देखिए किस रोग का उपचार करते हैं, कैंसर का। तो विश्व के अंदर सबसे ज़्यादा जो है बिकने वाली जो है ये कैंसर औषधि है। इसके लिए लोग क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा इन पेड़ों को क्या कर रहे हैं, काट रहे हैं। इससे वनस्पति जाति के इस पौधे को क्या हो गया है, खतरा पैदा हो गया है। इसके अलावा भी बहुत कारक हैं। कई बार ये प्रश्न आता है कि भारत में जैव विविधता को कम करने वाले कारकों का वर्णन कीजिए। ये प्रश्न यहाँ पर मैं कवर कर रहा हूँ। भारत में जो जैव विविधता है उसको कम करने वाले कारक कौन-कौन से हैं? तो पहला कारक तो है वन्य जीव जो है उसके आवास को क्या कर देना, खत्म कर देना। वनों को खत्म कर देंगे, वनों के अंदर ही कौन रहता है, जंगली जीव जंतु रहते हैं, वहीं पर वो अपनी क्या करते हैं, सुरक्षा करते हैं। जैसे कि खरगोश है, अगर झाड़ी नहीं होगी तो वो छिपेगा कैसे जंगली कुत्तों से, तो उसके लिए झाड़ी ही क्या है, उसका आश्रय स्थल है। दूसरा क्या होता है, जंगली जानवरों को क्या करना, मारना। अगर हम ज़्यादा जंगली जानवरों का शिकार करेंगे तो एक जाति के अगर जंगली जानवर क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे, तो दूसरी के बढ़ने शुरू हो जाएंगे। जैसे कि मान लो हमने शेरों का शिकार कर लिया तो हिरणों की संख्या बढ़ेगी, हिरणों की संख्या अगर ज़्यादा बढ़ जाएगी तो घास और वनों के ऊपर उसका विपरीत असर पड़ेगा और वो बिल्कुल क्या हो जाएंगे, समाप्त हो जाएंगे। कुछ समय के बाद हिरणों को जो है हरी घास नहीं मिलेगी तो वो घास के बगैर क्या हो जाएंगे, मर जाएंगे। तीसरा था पर्यावरण क्या कर दिया हमने, बहुत ज़्यादा प्रदूषित कर दिया, इतनी चिमनियाँ लगा दी, इतने उद्योग धंधे लगा दिए, उसका धुआं है, खनन इतना ज़्यादा करते हैं कि जो टफ, जिसे हम यूँ कह सकते हैं धूल कण कह सकते हैं, वो इतने ज़मीन के ऊपर या वृक्षों की पत्तियों पर आ गिरते हैं कि उनका सांस लेना भी क्या हो जाता है, दूभर हो जाता है। और नंबर चार पे आता है दावानल। कई बार जो है बहुत भयंकर जो है वनों में क्या लग जाती है, आग लग जाती है। पीछे आपने देखा होगा कि किस प्रकार ऑस्ट्रेलियाई वनों के अंदर आग लग गई थी और कितने ही लाखों और सैकड़ों की मात्रा में उन वनों में रहने वाले जीव जंतु जो है मौत का ग्रास में चले गए थे। इसके अलावा जो नंबर पाँच बात आती है वो आती है संसाधनों का असमान बंटवारा। असमान बंटवारा कैसे, जो अमीर लोग हैं उनका संसाधनों के ऊपर नियंत्रण बहुत ज़्यादा है और वो उनका बेखौफ क्या करते हैं, उपयोग करते हैं। लेकिन जो दूसरे लोग हैं उनका इसके ऊपर नियंत्रण नहीं है तो वो उसके अंदर जो है इस्तेमाल नहीं करते हैं और जो लोग सबसे ज़्यादा उपभोग करते हैं वो अपनी जिम्मेदारी भी नहीं समझते हैं। पर्यावरण को बचाने की जो जिम्मेदारी है वो निम्न वर्ग के लोग अपने कंधे पर उठाए रहते हैं। तो ये भी एक सबसे बड़ा जो है कारण है जो भारत की जैव विविधता को क्या करता है, कम करता है। या एग्जाम्पल बताता है देखिए कि एक अमरीकी जो नागरिक है वो उसका जो औसत संसाधन का उपयोग उपभोग है वो सोमाली जो नागरिक है उसके औसत उपभोग से कितना गुना ज़्यादा है, चालीस गुना ज़्यादा है। और भारत में बता रहे हैं देखो कि पाँच प्रतिशत धनी लोग जो है वो पच्चीस प्रतिशत लोगों के बराबर, कितने प्रतिशत लोगों के बराबर, पच्चीस प्रतिशत जो लोग हैं उनके बराबर, जो गरीब लोग हैं उनकी तुलना में अपने संसाधनों का क्या करते हैं, उपयोग करते हैं। देख लीजिए आप। और यही जो पाँच प्रतिशत लोग हैं वो पर्यावरण के रख रखाव में कोई भी इनकी जिम्मेदारी नहीं है। अब प्रश्न यह है कि कौन क्या और कहाँ से और कितना उपभोग कर रहा है, ये सारी की सारी चीज़ें हमें कहाँ से मिलती है, जो हमारे सांख्यिकी विभाग है वो हमें आंकड़े इकट्ठे कर कर के देता है। अब हमारे पास नेक्स्ट आ जाता है कि ये जो वन और वन्य जीवों का जो विनाश हो रहा है, वन और वन्य जीवन का जो विनाश हो रहा है, ये केवल जीव विज्ञान का विषय ही नहीं है कि जीव जंतु के बारे में जानने वाले लोग ही इसको बताएं, लेकिन ये अब हमारे किसका विषय बन गया है, सांस्कृतिक विविधता का विषय बन गया है। क्योंकि जैव संसाधनों का अगर हम विनाश करेंगे तो हमारी संस्कृति का भी धीरे धीरे विनाश होना क्या हो जाएगा शुरू। उसका रीज़न है कि बहुत से समुदाय भारत में ऐसे हैं जो वनों में रहते हैं, आदिवासी लोग हैं, और वो लोग केवल अपनी जो आवश्यकता की पूर्ति है वो इन्हीं पेड़ पौधों से करते हैं। ये देखिए बहुत से ऐसे समुदाय हैं, प्रश्न आ जाता है ये कई बार कि भारत के आदिवासी समुदाय जो पेड़ पौधों पर ही अपना जीवन निर्भर करते हैं उनके बारे में आप क्या जानते हैं। या कई बार ये प्रश्न आ जाता है कि जैव संसाधनों के विनाश का सामुदायिक लोगों के ऊपर किस प्रकार प्रभाव पड़ता है, व्याख्या कीजिए। ये देखिए कि वनों पर आधारित समुदाय क्या होते जाएंगे, निर्धन, क्योंकि वन खत्म हो जाएंगे तो वो लोग अपनी आजीविका कहाँ से चलाएंगे और आर्थिक रूप से कहाँ चले जाएंगे, हाशिए पर चले जाएंगे और क्या बन जाएंगे, वेतन भोगी मजदूर। क्योंकि ये लोग समुदाय के लोग खाने पीने के लिए, औषधि के लिए, संस्कृति के लिए, अध्यात्म के लिए वन और वन्य जीवों पर क्या करते हैं, निर्भर करते हैं। और यहाँ पर पुरुषों की अपेक्षाएं महिलाओं के ऊपर ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा।
क्योंकि मोस्टली जो है खाने का जो सामान होता है उन घरों के अंदर वो जिम्मेवारी किसकी होती है, महिलाओं की इकट्ठा करने की होती है। और अगर ये संसाधन हम ख़त्म कर देंगे, वनों को अगर हम बहुत लंबे क्षेत्र से जो है विहीन कर देंगे, तो महिलाओं को अपने इन संसाधन को जुटाने के लिए 10-10 किलोमीटर क्या करना पड़ेगा, पैदल जाना पड़ेगा। ये देखिए, और अगर वो इतने किलोमीटर पैदल चलेंगी तो उनका स्वास्थ्य क्या हो जाएगा, गिर जाएगा। एक तो स्वास्थ्य की समस्याएं हो जाएगी, दूसरी क्या हो जाएगी, इनको अपने बच्चों को घरों में छोड़ना पड़ेगा और वो बच्चों की भी क्या नहीं कर पाएगी देखभाल, और उनकी भी क्या होगी, उपेक्षा होगी। ऐसे गंभीर जो है सामाजिक क्या आते हैं, दुष्परिणाम आ रहे हैं, और वो किसकी वजह से आ रहे हैं, एकमात्र केवल और केवल वन और वन्य जीवन के विनाश की वजह से। ये देखिए आप, वनों की जो कटाई के जो परोक्ष जो है परिणाम है वो सारे हमें यहाँ पर क्या आते हैं, नज़र आते हैं। और इसके कारण जो गरीब व्यक्ति है वो सूखा और बाढ़ में गरीब सबसे ज़्यादा क्या होता है, प्रभावित होता है। और इस स्थिति में गरीबी पर्यावरण निम्नीकरण का क्या है, एक सीधा ही क्या है, परिणाम है। पर्यावरण जो निम्नीकरण है वो गरीबी के मार्ग के अंदर एक सबसे बड़ा क्या है, साधन है। और भारतीय जो उपमहाद्वीप है उसमें वन और वन्य जीवन का मानव जीवन के लिए कल्याणकारी महत्व है। अतः आवश्यक हो जाता है कि हमें वन और वन्य जीवों का संरक्षण करने के लिए क्या बनाई जानी चाहिए, नीति बनाई जानी चाहिए। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट हमारा पॉइंट आता है कि भारत में वन और वन्य जीवन का संरक्षण। सबसे पहले तो हम क्या करते हैं, वनों को बांटते हैं। क्या करते हैं, वनों को बांटते हैं भारत के अंदर कि वन जो है किस प्रकार के जो है होते हैं, किन प्रकार की जलवायु और मृदा इनके लिए बनने के लिए आवश्यक है, और इनके संरक्षण के लिए हम क्या कर सकते हैं। तो उसके लिए भारत के अंदर एक अधिनियम पारित किया गया था 1972 का अधिनियम। ये देखिए आप, वन और वन्य जीव संरक्षण 1972 के अंदर जो है लागू किया गया था। इसका काम था वन्य जीवों के आवास का क्या करना, संरक्षण करना। और सारे भारत में रक्षित जातियों की सूची भी क्या की गई थी, इन्होंने प्रकाशित की गई थी। और इसने एक कार्यक्रम जो है संचालित किया गया था जिसके तहत ये बताया गया था कि आप किस क्षेत्र के अंदर जो है शिकार नहीं कर सकते। देखिए, संकटग्रस्त जातियों के बचाव पर शिकार के ऊपर प्रतिबंध लगाया था, वन्य जो जीव है उनके आवास का कानूनी रक्षण किया था, जंगली जीवों के व्यापार पर क्या लगाई थी, रोक लगाई थी। हमारा प्रश्न कंप्लीट हो जाता है कि भारतीय जो है वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम जो है किस कार्यक्रम के तहत जो है वन और जीवों का क्या करते हैं, संरक्षण करते हैं। उन्होंने जो है वन और वन्य जीव को बचाने के लिए कौन कौन से उपाय किए। तो पहला था संकटग्रस्त जातियों का बचाव किया, दूसरा था कि शिकार के ऊपर प्रतिबंध लगाया, तीसरा था जो जीवों का व्यापार किया जाता है उसके ऊपर क्या लगाई थी उन्होंने, रोक लगाई, और चौथा था राष्ट्रीय उद्यान और वन्य जीव पशु विहार भी इन लोगों ने क्या किए थे, स्थापित किए थे। इसके अलावा जो है केंद्र की जो सरकार है वो भी कई परियोजनाएँ चला रही हैं जिनका उद्देश्य भी क्या है, गंभीर खतरे में पड़े कुछ विशेष जातियों को क्या करना, रक्षण प्रदान करना। और वो कौन कौन सी जातियां हैं, एक तो बाघ है, एक दूसरा क्या है, एक सिंग वाला गेंडा है, तीसरा क्या है, कश्मीरी हिरण है, चौथा तीन प्रकार के मगरमच्छ होते हैं, एक तो स्वच्छ जल में रहता है उसका, दूसरा लवणीय जल और तीसरा कौन सा है, घड़ियाल। इनके लिए भी स्पेशल जो है कार्यक्रम क्या किए गए हैं, निर्धारित किए गए हैं। इसके अलावा भारत के अंदर जो एशियाई शेर है जो बिल्कुल समाप्त होने के किस पे चला है गया है, कगार पे चला गया है उसके लिए, और अन्य प्राणी भी इसमें क्या है शामिल है। इसके अलावा भारतीय हाथी है, काला हिरण है, चिकारा है, भारतीय गोडावन है, हिम तेंदुओं के शिकार और व्यापार पर पूर्णतः क्या लगा दिया गया है, प्रतिबंध लगा दिया है। और टाइगर को बचाने के लिए तो भारत के अंदर 1973 के अंदर टाइगर प्रोजेक्ट कई बार आ जाती है ये बाघ परियोजना के बारे में आप क्या जानते हैं, तो 1973 में इसकी शुरुआत की गई थी, किसको बचाने के लिए, बाघ को बचाने के लिए बाघ परियोजना। क्योंकि ये बताते हैं कि 20वीं शताब्दी के आरंभ के अंदर अनुमानित संख्या पचपन हज़ार से घटकर कितनी हो गई थी, अठारह सौ सत्ताईस। इसकी खाल का जो है बहुत ज़्यादा व्यापार किया जाता था। ये देखिए बाल की, बाघों की जो खाल है, उनकी जो हड्डियां हैं, इनका जो है औषधियों के रूप में क्या होता था, प्रयोग होता था। तो लोग इसको मार करके इसकी खाल और इसकी हड्डियों का क्या करते थे, इस्तेमाल करते थे। तो देश के अंदर इनकी चोरी करना, इनका शिकार करना क्या कर दिया गया है, गैर कानूनी घो-, कानूनी घोषित कर दिया गया है। तो ये प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि टाइगर परियोजना के ऊपर नोट लिखिए जो 1973 के अंदर क्या की गई थी, शुरू की गई थी। इसका मुख्य था आवश्यकता थी कि बड़े आकार के जीव जातियों को क्या किया जाएगा, बचाया जाएगा। इसके अलावा जो है आजकल संरक्षण जैव परियोजनाएं भी पर भी जो है केंद्रित है। संरक्षण के विभिन्न तरीकों की गहनता से क्या की जा रही है, जांच की जा रही है और संरक्षण नियोजन में कीटों के को भी महत्व दिया जा रहा है। ये कीट जो होते हैं बहुत सी बीमारियों से हमें क्या करते हैं, बचाते हैं। जो विषाणु होते हैं, जो वायरस होते हैं, उनको ये क्या है, खा जाते हैं। ये देखिए तितलियां हैं, पतंगे हैं, भृंग है और ड्रैगन फ्लाई को भी संरक्षण जातियों में इन्होंने क्या किया है, शामिल किया है। और उन्नीस सौ इक्यानवे में पहली बार पौधों की छह जातियों को भी इसमें क्या कर दिया गया, शामिल किया गया है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट जो पॉइंट आता है वो आता है वन और वन्य जीवों के जो संसाधन है उसके प्रकार और उसका वितरण। तो सबसे पहले वनों को तीन भागों में बांटा गया है। जो हमारे पास जो वन है वो प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से सरकार के नियंत्रण में आते हैं। ये देखिए, यदि हम वन और वन्य जीव संसाधनों को संरक्षित करना चाहें तो उनका प्रबंधन, नियंत्रण और विनियम अपेक्षाकृत क्या होगा, कठिन, क्योंकि भारतीय अधिकतर वन और वन्य जीवन या तो प्रत्यक्ष रूप से सरकार के अधिकार क्षेत्र में या फिर किसके अधिकार क्षेत्र में है, वन विभाग के, या फिर अन्य विभागों के जरिए सरकार के प्रबंधन में है। इन्हें निम्नलिखित भागों में बांटा गया है। तो पहला हमारे पास कौन सा होता है, आरक्षित। तो देश के आधे से ज़्यादा जो वन है वो क्या कर दिए गए हैं, आरक्षित घोषित कर दिए गए हैं। किसके लिए, वन और वन्य जातियों के संरक्षण की। आरक्षित वनों को बहुत मूल्यवान माना जाता है और इनमें लकड़ी काटना, और शिकार करना मना है। क्या करना? लकड़ी काटना और शिकार करना दोनों ही इसके अंदर क्या है? मना है। कोई भी व्यक्ति इसके अंदर ना तो लकड़ी काट सकता है और ना ही क्या कर सकता है, इस यहाँ पर जा कर के शिकार कर सकता है। दूसरे जो हमारे वन आते हैं वो आते हैं रक्षित वन। इसके अंतर्गत एक तिहाई हिस्सा क्या किया गया है और इन वनों के अंदर व्यक्ति क्या कर सकता है, थोड़ा बहुत जो है लकड़ी काट सकता है। उसके बाद में तीसरा हमारे पास आता है वर्गीकृत। ये वो वन है जो सरकार के नियंत्रण में नहीं है। किसके नियंत्रण में नहीं है? सरकार के नियंत्रण में नहीं है, जबकि किसी विशेष समुदाय या व्यक्ति इनके ऊपर क्या करते हैं, अपना नियंत्रण स्थापित करते हैं। इनको हम क्या बोलते हैं? स्थायी वन भी कहते हैं। इनको भी हमें क्या करना चाहिए? बचाया जाना चाहिए। तो सबसे ज़्यादा जो वन हमारे देश में अगर कहीं भी है तो वो किसमें है? मध्य प्रदेश में है। सर्वाधिक जो है वन क्षेत्र कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में, जो कुल वन क्षेत्र का कितना प्रतिशत है? पिछहत्तर प्रतिशत। इसके अलावा जम्मू कश्मीर में, आंध्र प्रदेश, उत्तराखंड, केरल, तमिलनाडु, पश्चिमी बंगाल, महाराष्ट्र में भी कुल वनों का एक बहुत अनुपात क्या आरक्षित वनों में है, जबकि हरियाणा, पंजाब, उड़ीसा के अंदर, राजस्थान में कुल वनों का रक्षित वनों का एक बहुत बड़ा क्या है, अनुपात है। और पूर्वोत्तर राज्यों के अंदर पाए जाने वाले जितने भी वन है वो क्या है, अवर्गीकृत वन है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट जो पॉइंट आता है वो आता है समुदाय और वन संरक्षण। यहाँ हम बात करेंगे कि ऐसे कौन से ग्रामीण समुदाय हैं जो वनों का संरक्षण अपने स्तर पर करते हैं। तो राजस्थान के अंदर है जिन्होंने जो है एक भैरवदेव जो है सेंचुरी नियुक्त कर दी है 1200 हेक्टेयर के अंदर, और उस समुदाय के लोग जो है वहाँ पर अपने ही क्या करते हैं, कानून बनाते हैं। किसी भी व्यक्ति को वहाँ पर खनन करना, किसी भी व्यक्ति को वहाँ पर वन काटना, पशु का शिकार करना, सारे के सारे क्या है वहाँ पर जुर्म घोषित किए गए हैं। तो हमारे देश के अंदर जो है बहुत से लोग इस बात से भी अनजान है कि वन हमारे देश के मानव प्रजातियों का क्या है, आवास है। कुछ स्थानीय जो समुदाय हैं वो सरकारी अधिकारियों के साथ मिलकर के इन आवास स्थलों के संरक्षण में क्या है, जुटे हुए हैं। तो सारिस्का ये राजस्थान में है। बाघ रिजर्व में राजस्थान के गाँव के लोग वन्य जीव संरक्षण अधिनियम के तहत वहाँ के खनन कार्य को बंद करवाने के लिए क्या है, संघर्षरत हैं। कई क्षेत्र में ये प्रश्न आ जाता है कई बार कि वनों के संरक्षण में स्थानीय समुदाय के योगदान की विवेचना कीजिए। तो आप वहाँ पर लिखेंगे कि राजस्थान के सरिस्का जो बाघ रिजर्व क्षेत्र है वहाँ के समुदाय के जो लोग हैं शिकार करने या खनन कार्य बंद करवाने के लिए क्या है, संरक्षित हैं। वो लोग स्वयं जो है वन्य जीवों के आवासों की क्या कर रहे हैं, रक्षा कर रहे हैं, और सरकार की ओर से हस्तक्षेप को भी क्या नहीं करते हैं, वो स्वीकार नहीं करते हैं। ये देखिए राजस्थान के अलवर जिले के अंदर 1200 हेक्टेयर वन भूमि में भैरवदेव डाकव सांचुरी घोषित कर दी है, जिसके अपने ही नियम और कानून है। शिकार वहाँ पर वर्जित है और बाहरी लोगों के घुसपैठ से यहाँ के वन्य जीवों को क्या करते हैं, वो बचाते हैं। इसके अलावा दूसरा आंदोलन आप इसमें बता सकते हैं, चिपको आंदोलन, जो उत्तराखंड के अंदर सुंदरलाल किसने चलाया था, बहुगुणा ने। किसने चलाया था? सुंदरलाल बहुगुणा ने। कि अगर कोई भी पेड़ पौधा अगर काटने के लिए आएगा तो हमें जो है पेड़ पौधों से क्या कर जाना है, चिपक जाना है और उस पौधे को हमें जो है नहीं काटने देना है। और ये अभियान धीरे धीरे जो है पूरे भारत में क्या हो गया था, फैल गया था। उसके बाद में जो तीसरा जो कारक है वो है टिहरी। टिहरी के अंदर किसानों ने बीज बचाओ आंदोलन चलाया और नवादे आंदोलन से दिखा दिया था। उन लोगों ने बिना किसी रासायनिक उर्वरक का प्रयोग करते हुए जो है फसल का क्या किया, उत्पादन किया, जिससे पर्यावरण को बिल्कुल भी नुकसान नहीं पहुंचा। इसी कारण जो है उड़ीसा की सरकार ने उड़ीसा की सरकार ने एक कार्यक्रम संचालित किया था। ये उड़ीसा की सरकार की देन है, संयुक्त वन प्रबंधन। इसमें क्या किया गया था, समुदाय के लोगों को वनों की रक्षा के लिए क्या कर दिया गया, शामिल किया गया। ये देखिए 1988 के अंदर इसकी शुरुआत जो है उड़ीसा के राज्य ने की थी। इन्होंने अपना पहला प्रस्ताव क्या किया था, पारित किया था और बताया था कि गांव स्तर पर हमें क्या बनानी चाहिए, संस्थाएं बनानी चाहिए, ग्रामीण स्तर पर वन अधिकारी संयुक्त रूप से ये काम करेंगे और इसके बदले में जो गैर इमारती लकड़ी जो प्राप्त होगी उनका लाभ जो है किसमें बांट दिया जाएगा, ग्रामीणों के अंदर क्या कर दिया जाएगा, बांट दिया जाएगा। ये देखिए आप बहुत आसानी से इस चीज़ को क्या कर सकते हैं, हम समझ सकते हैं। देखिए कि गैर इमारती जो वन के हकदारी होंगे, सफल संग्रह से प्राप्त इमारती लकड़ी के लाभ में भी क्या होंगे, भागीदार होंगे। तो भारत के पर्यावरण के विनाश और पुनर्निर्माण की क्रियाशीलताओं से हमें सीख मिलती है कि स्थानीय समुदायों को हर जगह प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन में क्या करना चाहिए, हमें शामिल करना चाहिए और स्थानीय समुदायों को फैसले लेने की प्रक्रिया में भी जो है मुख्य भूमिका में अभी हम इनको नहीं लेके आ रहे हैं, वहाँ भी हमें इनको लेके आना चाहिए। अतः ये वे विकास क्रियाएं मान्य होनी चाहिए जो जनमानस पर क्या हो, केंद्रित हो, पर्यावरण की हितैषी और आर्थिक रूप से क्या हो, प्रतिफलित होती हो। क्योंकि ये देख लीजिए आप, पेड़ एक विशेष जो है असीमित दयालु और उदारपूर्ण जीवधारी है, क्योंकि सब कुछ अपना जो है ये औरों को दे देता है, जो अपने सतत पोषण के लिए कोई भी चीज़ की मांग नहीं करता और दानशीलता पूर्वक अपने जीवन की क्रियाओं को भेंट करता है, सभी की रक्षा करता है और स्वयं पर कुल्हाड़ी चलाने वाले विनाशक को भी क्या करता है, ये छाया प्रदान करता है। और हमारा एक बहुत बड़ा फर्ज बनता है कि हमें जो है इनकी क्या करनी चाहिए, रक्षा करनी चाहिए। इसके साथ ही हमारा ये पाठ जो है कंप्लीट हो जाता है। इसके कुछ एक प्रश्न है, हम उनका जो है अध्ययन करेंगे। पहला प्रश्न है, ऐसी कौन सी टिप्पणी है जो प्राकृतिक वनस्पति जात के ह्रास का कारण नहीं है? तो कौन सी नहीं है? अगर आप पशुओं को चराते हैं और ईंधन के लिए लकड़ी एकत्रित करते हैं तो उससे प्राणी जात और वनस्पति को कोई भी नुकसान नहीं होता। दूसरा होता है, इनमें से कौन सा संरक्षण तरीका समुदाय की सीधी भागीदारी नहीं करता है? तो कौन सी सीधी भागीदारी नहीं करता है? वन्य जीव पशु विहार, क्योंकि बीज बचाओ आंदोलन में भी आम लोग शामिल हुए हैं, संयुक्त वन प्रबंधन के अंदर भी लोग शामिल हुए हैं और चिपको आंदोलन में भी लोग क्या हुए हैं, शामिल हुए हैं। अभी हमारे सामने एक बहुत आसान से जो है प्रश्न यहाँ पर आए थे कि जो हमारे पास जो काला हिरण है वो किस जो है स्थिति में है, वो लुप्त होने के कगार पे है या नहीं है, तो कौन से में था, आप ध्यान दीजिए इसके अंदर।
कहाँ पर पहुंचा हुआ था हमारे पास? ध्यान से देखेंगे बेटा आप इसको, और इसका जो है उत्तर छांटने का भी आप क्या करेंगे, प्रयत्न करेंगे। बताइए आप मुझे कि किस स्थिति के अंदर जो है हमने उसको जो है छोड़ा था, बताइए आप ध्यानपूर्वक। काला हिरण किस में आता है? किस में आएगा बेटा? संकटग्रस्त में आएगा। मैं ये अंडरलाइन भी कर देता हूँ। काला हिरण किस में आता है? संकटग्रस्त में आता है। एशियाई हाथी किस में आता है? सुभेद्य में आता है। उसके बाद अंडमान जंगली सुअर, अंडमान जो जंगली सुअर था वो कौन सी थी? स्थानिक थी, अंडमान के अंदर ही मिलता और ये कहीं पर भी नहीं मिलता। गुलाबी सिर वाली बतख बिल्कुल क्या हो गई है? लुप्त हो गई है। और हिमालयन भूरा भालू क्या है? दुर्लभ प्रजाति में आता है। उसके बाद मेल करना, आरक्षित वन कौन से होते हैं हमारे पास, ध्यानपूर्वक देखेंगे। आरक्षित वन कौन से होते हैं, तो ये आ जाएगा हमारे पास बीच वाला। वन व वन्य जीव संसाधन संरक्षण की दृष्टि से जो सर्वाधिक क्या होते हैं, मूल्यवान होते हैं, उनको क्या बोला जाता है? आरक्षित। संरक्षित किसको बोला जाता है? कि वन और वो भूमि जो अधिक अक्षरण से क्या की जाए, बचाई जाए। और अवर्गीकृत में कौन आ जाएगा? सरकार और क्या आ जाएगा? समुदायों के अधीन आने वाले वन्य जीव। जैव विविधता भी हमारे पास आ गई थी, मानव के लिए क्यों इंपॉर्टेंट अभी हमने पढ़ा था। प्राकृतिक वनस्पति जात के हरण के हमने कारक भी आपको बताए थे कि कृषि क्षेत्र का हमने विस्तार किया है, विषाक्तकरण पर्यावरण हमने बना दिया है, रेल लाइनों को बहुत अधिक क्या किया है, बिछाया है। अभी हमने इसकी बात की थी कि कौन से समुदाय वनों के संरक्षण में भूमिका निभाते हैं, तो बहुत आसानी से आप इसका आंसर दे सकते हैं। और वन और वन्य संरक्षण जीव में सहयोगी जो है रीति रिवाजों के ऊपर भी क्या लिखिए आप, निबंध लिखिए। और इन सभी प्रश्नों को आप अपनी कॉपी में राइट डाउन करेंगे। Thank you बेटा।